Hello my dear students, welcome to my channel. लीजिए लेकर के हम हाजिर हैं एक बार पुनः क्लास टेंथ के मैथ का एक्सरसाइज 1.1। 1.1 के क्वेश्चन नंबर 1 में क्या कह रहा है, चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कुछ देर किए। आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा ताकि जैसे हम कोई वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचे। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, use Euclid division algorithm to find the HCF of 135 and 225। मतलब 135 और 225 का हमें एचसीएफ फाइंड करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले देखेंगे कि 135 जो है, ये 135 हमारा छोटा है किससे, 225 से। अगर ये छोटा है तो क्या करेंगे, इसको हम बीच में रखेंगे बड़े वाले को। एचसीएफ अभी तक हम लोग ऐसे फाइंड करते थे और 135 से हम डिवाइड करेंगे। कितनी बार जाएगा, वन टाइम जाएगा 135। हम माइनस करेंगे क्या आएगा, 5 माइनस फाइव हो जाएगा 0 और यहाँ 12 माइनस थ्री हो जाएगा 9, यानी 90 बचेगा। करेंगे क्या, 225 इक्वल टू करेंगे हम 135 इंटू 1, रिमाइंडर कितना आएगा हमारा 90। पुनः 90 से हम डिवाइड करेंगे और ये जो है इसको लेके आके यहाँ रख लेंगे। कितना है 135, कितनी बार जाएगा, वन टाइम ये भी जाएगा, ये वन टाइम अगर जाएगा तो हो जाएगा 90 डिवाइड, अगर माइनस करेंगे क्या आएगा, ये 5 आएगा, यहाँ पे आ जाएगा 4। इसको डिवाइड करेंगे पुनः 90 से, इसको पहले लिखेंगे क्या हो गया आपकी बार, आपकी बार ये था हमारा 135, 135 क्या होगा 90 into 1 plus 45, remainder हमारा आया 45। आपकी बात फिर डिवाइडेंड क्या होगा हमारा 90, 90 किससे डिवाइड करेंगे 45 से, कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा, रिमाइंडर कितना आएगा 0। देखिए यहाँ पे 45 टू जा 90, रिमाइंडर कितना आ गया कुछ नहीं। जैसे जिस भी संख्या से रिमाइंडर 0 आ जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा HCF. So HCF of One hundred thirty five and two hundred twenty five is forty five, यानी हमारा रिमाइंडर कितना आ जाएगा? फोर्टी फाइव, जिससे लास्ट में रिमाइंडर जीरो आएगा। जो हमारा डिवीजर होगा वही हमारा क्या हो जाएगा, ये एचसीएफ। समझ में आ गया? ये फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है। इसे नोट डाउन करना होगा तो वीडियो को बैक करके देख लीजिएगा। हम यहाँ पे इसको इरेज करेंगे। चलेंगे फिर अगले क्वेश्चन पर, इसे इरेज करेंगे। अगर आपको नोट डाउन करना होगा वीडियो को बैक करके पुनः देखिएगा, उसके बाद नोट डाउन कर लीजिएगा। समझने में अगर कोई समस्या होगी तो कमेंट में जरूर पूछिएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब अगर ना किए हो अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ये जानकारी प्राप्त होती रहे। पढ़ाई किसी को कभी नुकसानदेह नहीं होता है, पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती है। जब भी मौका मिले तब भी आप लोग पढ़ते रहिए, जब भी समय मिले मोबाइल का सदुपयोग कीजिए। पढ़ाई के लिए कोई उम्र, कोई समय, कोई सीमा नहीं होती है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड में कह रहा है वन नाइन्टी सिक्स और thirty eight thousand two hundred twenty में देखें कि कौन सा बड़ा है। वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स छोटा है किससे, thirty eight thousand two hundred twenty से। मतलब हमारा जो बीच में डिवाइडेंड होगा क्या होगा, thirty eight thousand two hundred twenty divide किससे करेंगे, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स से। कितनी बार जाएगा, पहले ले जाएंगे वन टाइम, कितना आएगा वन नाइन्टी सिक्स। माइनस करेंगे क्या होगा, यहाँ ट्वेल्व माइनस सिक्स हो जाएगा सिक्स, यहाँ सेवन बचा, यहाँ से एक कई आए कितना हो गया सेवनटीन माइनस नाइन कितना आएगा एट हो जाएगा, यहाँ बचा टू माइनस वन वन हो जाएगा, यहाँ से एक हम लोग उतार लेंगे, क्या आ गया ये टू आ गया। कितनी बार जाएगा नाइन टाइम, यानी नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर का फोर हो गया, फाइव के ही हो गया, नाइन नाइन जा एट्टी वन और फाइव एट्टी सिक्स, एट आया, नाइन वन जा नाइन और एट सेवनटीन, बचा कितना ट्वेल्व माइनस फोर कितना आ जाएगा, ट्वेल्व माइनस फोर, कहीं कुछ मिस्टेक हो रहा है, चलिए ट्वेल्व माइनस फोर हो जाएगा हमारा ये एट, और ये हो गया फाइव, फिफ्टीन माइनस नाइन हो गया, फिफ्टीन माइनस सिक्स हो गया नाइन, ये पूरा ख़त्म। कितना उतारेंगे? जीरो, ये वाला जीरो आ गया, यहाँ पे उतर गया। कितनी बार जाएगा? फाइव टाइम, फाइव सिक्स जा थर्टी थ्री, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव और three forty eight, four five one जा फाइव और फोर हो गया नाइन, ये यहाँ जीरो आया। कैसे करेंगे? Thirty eight thousand two hundred twenty equal to करेंगे क्या? Hundred and ninety six into hundred and ninety five, remainder आ गया जीरो। तो जिस भी डिवाइजर पे हमारा रिमाइंडर जीरो आ रहा है वही हमारा हो जाता है H C F. Hence hundred and ninety six and thirty eight thousand two hundred twenty, ठीक। एच सी एफ कितना, एक मिनट थोड़ा सा मिस्टेक हो गया लिखने में। Hence HCF of 196 and 38,220 is 196 ही होगा। हमारा एच सी एफ क्या आ जाएगा? 196 ही हो जाएगा, क्योंकि इसी से हमारा रिमाइंडर कितना आ गया था? जीरो आ गया था। ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का दो क्वेश्चन हो गया, दो पार्ट हो गया इसका। तीसरा पार्ट हम छोड़ रहे हैं आप लोगों के लिए, आप लोग इसी तरह से लगाइएगा, अगर नहीं आएगा तो कमेंट में जरूर पूछिएगा। ये दोनों वीडियो आपको, दोनों क्वेश्चन का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।